नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभिलाष पाटिल और मैं स्वागत करता हूँ मेरे चैनल गेम OF CANDLES में। तो आज हम फिर से MARKET ANALYSIS करेंगे। आज क्या हुआ, कल क्या हो सकता है और कल कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स है, कल कहाँ पर ट्रेड बन सकता है, वो सब कुछ हम यहाँ पे आज के वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो अगर चैनल पे नए होंगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, ठीक है। तो वीडियो को शुरू करते हैं। ये निफ्टी का चार्ट आपको दिख रहा होगा। निफ्टी के चार्ट में आज के वो पहले वो डिस्कस कर लेते। तो कल क्लोजिंग हमें यहाँ पे मिली थी, लगभग 335 के आसपास यहाँ पे दिन का लो लगाया हुआ था। तो आज MARKET थोड़ा सा क्या हुआ कि MARKET खुलते से ही एक सेलिंग आ गई। सेलिंग आ गई क्योंकि थोड़ा आईटी सेक्टर को अगर देखेंगे तो आईटी सेक्टर थोड़ा सा स्टार्टिंग में वीक था, यानी जैसे ही खुला एक पहली कैंडल ये आई और उसके बाद में आईटी ने थोड़ा रिकवरी दिखाई, बाद में फिर से आईटी गिरने लग गया। तो उसका असर थोड़ा सा निफ्टी पे देखने को मिला, जैसे वोलेटिलिटी देखने को मिली एकदम स्टार्टिंग में। तो क्या हुआ कि ये जो पहली वाली कैंडल मिली थी उसने प्रीवियस के जो प्रीवियस वाला पहला वाला दिन था, यानी जो इसका सपोर्ट था यहाँ पे ये वो 29 तारीख का, वहाँ पे एक सपोर्ट लेके वापस कैंडल ऊपर गई, बट फिर से अपने रेजिस्टेंस के पास, जिसको जो डेली TRADING करता है उसको एग्जैक्टली यहाँ पे जो है वो पता लग गया होगा, मुझे लगता है पता लगना ही चाहिए था कि यहाँ से MARKET वापस नीचे आएगा, क्योंकि यहाँ पे प्रीवियस रेजिस्टेंस था, प्रीवियस रेजिस्टेंस को निकाल नहीं पाया तो एग्जैक्टली वहाँ से सेलिंग आई और जैसे दिन का लो तोड़ा वैसे फिर और एक सेलिंग देखने को मिली। तो निफ्टी में इतना कुछ खास मूव नहीं था, बट निफ्टी अब क्या है कि निफ्टी ये तो आज का दिन हो गया, बट निफ्टी क्या है कि जैसे बोला था कि ये वाला अगर लो टूटता है तो ये प्रीवियस लोज के पास आ सकता है, यानी 200 के आसपास आ सकता है, जो प्रीवियस लो था उसका 250 के आसपास। तो यहाँ पे लो था और वापस आया और वापस एक शार्प रिकवरी देखने को मिली लास्ट कैंडल में, लास्ट 15 मिनट्स कैंडल में। तो अब कल क्या हो सकता है कि अब मान लीजिए ये सपोर्ट है निफ्टी का, तो अब कुछ भी निफ्टी कल कुछ भी फ्लैट, फ्लैट गैप अप या गैप डाउन कुछ भी खुल सकता है। तो सबसे पहले अगर गैप फ्लैट खुल जाता है, फ्लैट अगर खुलता है यहीं पे कहीं पे तो भी खुल जाता है, तो सबसे इंपॉर्टेंट लेवल ये याद रखना 300 का, 320 का, 320 के लेवल के अगर ऊपर निकलता है तो फिर से हमें 400 के टारगेट देखने को मिलेंगे, यानी यहाँ तक के निफ्टी जाएगा। यानी कि 320 के ऊपर हम एक फिर से बाइंग अपॉर्चुनिटी ढूंढ सकते हैं 400 तक के, यानी 380 तक के। एक राउंड फिगर अगर लेवल चाहिए होगा, ये वाला रेजिस्टेंस याद रखना, जहाँ से आज फिर से फॉल आ गया था वहाँ पे 380 तक के लेवल तक जा सकता है। बट अगर फ्लैट खुल के अगर नीचे की तरफ आता है तो यहाँ पे देखने लायक रहेगा कि ये सपोर्ट तोड़ता है या यहाँ पर सपोर्ट पे सपोर्ट लेता है, क्योंकि ये जो प्री आज के दिन की क्लोजिंग का यानी आज के दिन का जो लो है, फ्लैट खुल के अगर नीचे आता है और यहाँ से फिर से सपोर्ट बनाना चाहता है तो यहाँ पे एक थोड़ी सी वोलेटिलिटी दिखा के फिर से ये तोड़ सकता है सेकंड हाफ में। तो देखेंगे अभी कल क्या होता है। बट अगर गैप अप अगर खुलता है तो सिंपली यही अपना रेजिस्टेंस जो रहेगा 320 का, उसके ऊपर निकलता है, उसके ऊपर गैप अप अगर खुल जाता है तो एक सपोर्ट लेने देंगे, सपोर्ट के बाद ही हम बाइंग अपॉर्चुनिटी ढूंढेंगे, ठीक है। बट अगर गैप अप खुल के फिर से ये 300 के नीचे ही सस्टेन कर जाता है तो फिर से हमें ये टारगेट लो हमें वापस से देखने को मिल सकता है। बट अगर ये तोड़ देता है, ये सपोर्ट तोड़ देता है, मुझे नहीं लगता खास मोमेंटम देखने को मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे वन आवर पे अगर टाइम फ्रेम पे देखेंगे तो यहाँ पे एक गैप पेंडिंग है, तो ये गैप तक आ सकता है, यानी 200 के टारगेट तक हमें आ सकता है। तो 200 के नीचे जाएगा तो ही शार्प सेलिंग आएगी, याद रखना नाइनटीन दो टू हंड्रेड के नीचे जाएगा निफ्टी तो ही एक शार्प सेलिंग आएगी। कल यहाँ पे एक धोखा दे सकता है कि जैसे लोग, लोग अगर बड़ा टाइम फ्रेम नहीं देख रहे होंगे तो अगर दिन का लो तोड़ने के बाद भी ज़्यादा से ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे 20-30 पॉइंट ही नीचे जा सकता है, वापस फिर से यहाँ पे सपोर्ट लेके थोड़ी देर साइडवेज हो सकता है MARKET. तो याद रखना बड़ी सेलिंग के लिए, बड़े पुट साइड के लिए अगर जाना होगा तो नाइनटीन टू हंड्रेड के नीचे ही हम जाएंगे, उसके सिवा नहीं जाएंगे। अगर गैप, गैप डाउन भी खुलता है तो याद रखना 200 पे एक सपोर्ट है, बहुत अच्छा सपोर्ट है 200 पे, क्योंकि वहाँ पे गैप फिल हो जाएगी तो वहाँ पे 200 पे सपोर्ट ले सकता है निफ्टी। तो ठीक है, तो लेवल आपको याद रहेंगे कि 320 के ऊपर ही हम सी के लिए प्लान करेंगे। 320 के ऊपर गैप अप अगर खुलता है तो तीन से बी-, 320 के ऊपर सपोर्ट लेने की कोशिश करेगा तो ही हम बाइंग अपॉर्चुनिटी ढूंढेंगे 380 तक के। और इसके बीच में फ्लैट वगैरह खुल के अगर खुलता है तो देखेंगे कि ये फिर से 300 का लेवल क्रॉस करता है तो सी अपॉर्चुनिटी ढूंढेंगे, मगर पी के लिए नहीं जाएंगे जब तक ये 200 पे 200 को नहीं तोड़ता है। 200 के नीचे ही हम निफ्टी में पी के साइड जाएंगे। ठीक है, समझ में आ गया, एकदम सिंपल एनालिसिस था। उसके बाद BANKNIFTY देख लेते हैं। BANKNIFTY में मैंने कल ये ट्रेंड लाइन बोली थी, जैसे ये ट्रेंड लाइन टूटी आज, अगर 15 मिनट्स पे आ जाते तो ये टूटने के बाद फिर से एक वोलेटिलिटी देखने को मिली, क्योंकि यहाँ पे भी इसको एक सपोर्ट था और निफ्टी में भी सपोर्ट था। तो निफ्टी के सपोर्ट की वजह से जैसे आईटी में रिकवरी आई, शार्प रिकवरी आई आईटी सेक्टर में, उसके वजह से ये वापस वोलेटिलिटी शो की। बट ये हमारा जो रेजिस्टेंस था, बहुत दिनों से हम बोल रहे थे कि MARKET इसके नीचे जब आएगा, ये वाला सपोर्ट इसके नीचे जब आएगा तब एक शार्प सेलिंग देखने को मिलेगी जो उसके प्रीवियस लो तक जा सकती है। तो ये शार्प यहाँ से जैसे ही वापस रिकवरी की, वापस यहाँ पे पुट की अपॉर्चुनिटी बनी, जो तो मैंने 100% कैप्चर की, जो पुट की अपॉर्चुनिटी थी यहाँ पे एग्जैक्टली एक डोजी टाइप कैंडल मिली 15 मिनट्स पे और यहाँ से अपॉर्चुनिटी मिली, क्योंकि ये प्रीवियस यहाँ पे क्या था, रेजिस्टेंस था, निफ्टी को भी एग्जैक्टली वहाँ पे रेजिस्टेंस था, तो एक पुट का कॉल वहाँ पे 100% बनता था। ठीक है, तो अब कल क्या हो सकता है, यहाँ पे क्या है 400 जो 900 का आज का लो है, मान लीजिए 900 का ये जो लो है, ये लो टूटेगा तो ही हम उसके जो प्रीवियस सपोर्ट है, उसके जो प्रीवियस सपोर्ट है वो टारगेट के लिए जा सकते हैं। जो प्रीवियस सपोर्ट बन के आ रहे हैं उसके, वो बन के आ रहे हैं 43,700 के। तो 43,700 के लिए तभी जाएंगे हम जैसे आज का दिन, आज के दिन का लो टूटेगा तभी हम four, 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 forty three seven hundred के लिए जाएंगे छोटे टारगेट के लिए।
तो ये निफ्टी, BANKNIFTY थोड़ा सा फॉल ज़्यादा दे सकता है निफ्टी के कारण, क्योंकि यहाँ पे टारगेट पेंडिंग है। निफ्टी जैसे प्रीवियस सपोर्ट्स पे है वैसे आज BANKNIFTY ने वो टच नहीं किया है, तो कल कदाचित टच कर ले BANKNIFTY ये forty three seven hundred eight hundred का लेवल जो प्रीवियस सपोर्ट है। उसके बाद यहाँ पे सपोर्ट लेते हुए दिखता है, तो एक फिर से हम कॉल अपॉर्चुनिटी यहाँ पे ढूंढ सकते हैं BANKNIFTY में। तो देखेंगे कल, मुझे लगता है इतना कुछ खास मोमेंटम नहीं रह-, रहेगा, क्योंकि दो दिन से कंटिन्यू MARKET जो है वो सेलिंग में आ रहा है। तो एक थोड़ी सी स्टार्टिंग में सेलिंग मिल के बाद में साइडवेज भी हो सकता है। अगर ये लेवल अगर टूटता है सेवन हंड्रेड का तो एक बड़ा फॉल देखने को मिलेगा। बट हम अपॉर्चुनिटी क्या बोलते हैं, फिर फोर हंड्रेड के लिए भी BANKNIFTY जा सकता है सेवन हंड्रेड टूटने के बाद। बट हम बाइंग अपॉर्चुनिटी कहाँ ढूंढेंगे BANKNIFTY में? बाइंग अपॉर्चुनिटी ढूंढेंगे जो कि ये लेवल के ऊपर निकलता है। तो जब तक टू हंड्रेड के लिए या टू हंड्रेड के ऊपर नहीं निकलता है, वन हंड्रेड के ऊपर नहीं निकलता है, वन हंड्रेड के ऊपर जब निकलेगा फोर्टी फोर वन हंड्रेड तो छोटे छोटे टारगेट लेंगे, forty four two hundred, forty four three hundred, forty four four hundred, ये छोटे छोटे सौ सौ पॉइंट्स के मूवमेंट के लिए जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे मल्टीपल रेजिस्टेंस है। फोर हंड्रेड पे मल्टीपल रेजिस्टेंस है, यहाँ पे थ्री हंड्रेड पे मल्टीपल रेजिस्टेंस है, टू हंड्रेड पे मल्टीपल रेजिस्टेंस है। तो ये रेजिस्टेंस फेस कर सकता है निफ्टी जब उ-, BANKNIFTY जब ऊपर जाएगा। बट वन हंड्रेड के ऊपर जब जाएगा तब छोटे छोटे पॉइंट्स के लिए जाना है। बट पुट साइड के लिए जैसे आज के दिन का लो तोड़ेगा, जैसे आज के दिन का लो तोड़ेगा वैसे सेवन हंड्रेड का फर्स्ट टारगेट, सेवन हंड्रेड के बाद डायरेक्ट फोर हंड्रेड जा सकता है। ठीक है, तो ये दोनों के दोनों एनालिसिस रहे। अब गैप अप खुलता है, फ्लैट खुलता है, तो सीधा सीधा फ्लैट अगर खुलता है तो ये लो टूटने के बाद पुट लेंगे। गैप अप अगर खुलता है तो फिर देखेंगे कि यहाँ पे वन हंड्रेड पे सपोर्ट लेता है क्या, टू हंड्रेड पे सपोर्ट लेता है क्या, फिर ही हम फोर हंड्रेड के टारगेट के लिए जाएंगे। बट अगर गया गया फ्लैट खुल के अगर ये लो तोड़ देता है तो ही हम पुट के लिए जाएंगे। ठीक है, तो सिंपल एनालिसिस है, यानी सी-, सीधा सीधा आपको अगर सपोर्ट रेजिस्टेंस समझ में आता है तो बस सपोर्ट रेजिस्टेंस के ऊपर ही मेरा जो एनालिसिस होता है वो सिंपल होता है, क्योंकि यही वो लेवल्स होते हैं जो इंपॉर्टेंट होते हैं। सपोर्ट रेजिस्टेंस बस वहाँ पे इंपॉर्टेंट क्या होता है, आपको एक्ट करते आना चाहिए। यहाँ पे आप at the, at the trading time, यानी जब आप TRADING कर रहे होते हो तो आप कौन सा टाइम फ्रेम देखते हो। मैं मिनिमम मैंने थ्री मिनट्स भी देखता हूँ, कभी-कभी फाइव मिनट्स देखता हूँ, थ्री मिनट्स और फाइव मिनट्स देखता हूँ मैं मोस्टली, उसके ऊपर ज़्यादा नहीं देखता। लंबा अगर होल्ड करना होता है मुझे तो मैं फिफ्टीन मिनट्स देख लेता हूँ, बट फाइव मिनट्स और थ्री मिनट्स में मेरी TRADING होती है और मैं छोटे-छोटे टारगेट लेने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये लेवल तो आपको समझ में आ जाएगी, बस सपोर्ट लेवल सपोर्ट रेजिस्टेंस अगर समझ में आता होगा तो। बट इंपॉर्टेंट है एग्जीक्यूशन, जो कि आपको सिर्फ प्रैक्टिस से आएगा। लेवल्स तो आपको हर जगह मिल जाएंगे, हर कोई अपने अपने चैनल पे दिखा देगा, बट जो एग्जीक्यूशन है वो आपको प्रैक्टिस से आएगा। तो बस प्रैक्टिस करने के लिए आपको रोज़ क्या करना है, छोटे कैपिटल से ट्रेड करना है अगर आप बिगनर हो तो, और छोटे-छोटे क्वांटिटी में बस सिर्फ प्रैक्टिस करनी है। क्योंकि जब जितना जितना ज़्यादा आप चार्ट देखोगे, अगर आप TRADING अभी कर रहे नहीं हो तो अगर आपको नहीं एग्जीक्यूशन नहीं पता है कैसे करना है, क्या करना है, बस ऑब्जर्व भी करते हैं, अगर MARKET को रोज़ ऑब्जर्व करते, रोज़ कैंडल कैसे बन रही है, दिन भर अगर बैठते हो स्क्रीन के सामने तो धीरे धीरे MARKET ही आपको समझाएगा, MARKET ही आपको बताएगा कि कैसे एग्जीक्यूट किया जा सकता है। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट लेवल्स आपको बता दिए कि अगर आज के दिन का लो टूटता है तो seven hundred forty three, seven hundred, उसके बाद फोर्टी थ्री फोर हंड्रेड का टारगेट मिलेगा और फोर्टी थ्री वन हंड्रेड के, फोर्टी फोर वन हंड्रेड के ऊपर अगर निकलता है तो two hundred, three hundred, four hundred छोटे छोटे टारगेट के लिए हमको जाना है। ठीक है, तो एनालिसिस समझ में आया होगा। अगर चैनल पे नए होंगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।